हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, rajasthan gramsewak bharti अभी अभी जारी हुई है, जैसा कि आप सभी को पता है। तो इसको लेकर के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किए कि सर gramsewak bharti के बारे में एक ब्रीफ वीडियो बना दीजिए, जिसके अंदर हमें पता लगे कि क्या कैसी जॉब है, क्या सिलेबस है, क्या कुछ सर्टिफिकेट है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितने पद है, सैलरी क्या होती है, है ना। यही इन सभी स्टूडेंट्स के डाउट आए थे। <clears throat> तो इसको लेकर के मैं आज ये वीडियो लेकर के आ गया हूँ आप सभी के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है दोस्तों, क्योंकि इस एक ही वीडियो में आपको सभी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है, जो कि आपको अलग-अलग सर्च नहीं करनी पड़ेगी। और कई स्टूडेंट्स के कमेंट आए सर हमारे को पीडीएफ में समझ नहीं आया तो आप उसको एक्सप्लेन कर दो, तो वो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, बिल्कुल लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखना। सबसे पहले तो दोस्तों gramsewak bharti 2021 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जिसका सभी को इंतजार था कि gramsewak की भर्ती कब आएगी कब आएगी, वो आ चुकी है। अच्छा, एक और बात दोस्तों, कई लोग सोच रहे हैं ग्राम विकास अधिकारी और gramsewak दोनों में फ़र्क होता है, तो कोई फ़र्क नहीं है, दोनों भर्ती जो है वो सेम है, ठीक है। अब देखिए gramsewak bharti में कुल पद जो है वो 3896 है। कितने पद है दोस्तों? 3896 पद है, ठीक है, जिसमें से 3222 गैर अनुसूचित जाति के हैं और 674 पद जो है वो अन्य जाति के हैं। आगे बात समझ में? तो टोटल जब आप इसको मिलाओगे तो कितने बनेंगे? 3896 पद बनेंगे, ठीक है। एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, 3222 जो पद हैं वो किसके हैं? गैर अनुसूचित जाति के हैं, और 674 जो पद है वो किसके हैं? अन्य वर्ग वालों के हैं, ठीक है। तो टोटल पद हो गए 3896। अब चलिए आगे की बात करते हैं कि फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे। तो 10/9/2021 से लेकर के 9/10/2021, यानी कि 10 सितंबर से लेकर के और 9 अक्टूबर तक आपके जो फॉर्म है वो भरे जाएंगे। लगभग आपके पास 29 से 30 दिन का समय है फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं, आपको लास्ट डेट का वेट नहीं करना है, अभी आप भरा सकते हो, ठीक है। 10 तारीख को भरा देना या फिर उसके बाद में 5-7 दिन बाद में भरा देना, लेकिन 9 तारीख को, 9 तारीख के भरोसे बहुत कम लोग रहना, ठीक है, क्योंकि 9 तारीख को सर्वर हैंग आउट भी हो सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके आवेदन शुल्क के बारे में। तो कैटेगरी वाइज इसके अलग अलग हैं, 450, 350, 250, ठीक है ना। जिस तरह से जनरल, ओबीसी, एमबीसी ऐसे होते हैं, तो जनरल वालों की 450, ओबीसी 350, एमबीसी 250, इस तरह से है, ठीक है ना। तो ये आपका आवेदन शुल्क रहेगा, ये परमानेंट आवेदन शुल्क है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये तो हो गया इसका आवेदन शुल्क के बारे में। अब हम बात करें कि वेतनमान क्या रहेगा, इसकी सैलरी लगभग कितनी होती है। तो इसके अंदर जो है आपका पे लेवल 6 जो है वो चलता है, ठीक है ना। <clears throat> इसके अंदर आपका पे लेवल 6 चलता है। अब पे लेवल 6 के हिसाब से आपको मैं बताऊं तो बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ तक इसकी सैलरी मतलब पे लेवल ये होता है, ठीक है। पे सेंटीग्रेड है इसका बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ठीक है। उसके बाद अगर अपने बात करें शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो इसके अंदर आपको दो चीज़ें चाहिए। एक तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए, यानी कि स्नातक डिग्री जिसे बोलते हैं, ग्रेजुएशन यानी कि स्नातक डिग्री। आपकी पीडीएफ में क्या लिखा है, स्नातक लिखा है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। स्नातक का मतलब है ग्रेजुएशन, ठीक है। एक तो आपकी ग्रेजुएशन चाहिए और इसके साथ क्या चाहिए, कंप्यूटर सर्टिफिकेट चाहिए। अच्छा, अब कई लोगों के डाउट्स आएंगे, सर ग्रेजुएशन किस तरह से, मतलब कौन सी ब्रांच में चाहिए। कई लोग कह रहे हैं हम बीसीए से हैं, हम बीबीए से हैं, कोई कह रहा है कि हम बीकॉम, एमकॉम, बीएससी, एमएससी से हैं। कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आप लोग फॉर्म भर सकते हो। जो लोग ग्रेजुएशन कर चुके हैं वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। अब रही बात उन स्टूडेंट्स की जो कह रहे होंगे कि हम लोग तो जो है फाइनल ईयर में अभी हैं, तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों आप भर सकते हो, लेकिन आपके साथ एक कंडीशन है कि जब ये एग्ज़ाम होगा उससे पहले पहले आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है ना। और कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी यहाँ पे बाउंडेशन कर दिया है, ऐसा नहीं है पटवारी की तरह की कोई भी कंप्यूटर सर्टिफिकेट होगा वो इसमें चल जाएगा, नहीं। इसमें एक क्राइटेरिया बाउंड कर दिया है कंप्यूटर सर्टिफिकेट का, कौन कौन से कंप्यूटर सर्टिफिकेट चलेंगे। यहाँ पे देखिए, मैं आपको ब्रीफली देखो सारी चीज़ें डिस्क्राइब कर दूंगा। ओ लेवल का हो तो चल जाएगा, क्यूपा का हो तो चल जाएगा, डीपीसीएस का हो तो चल जाएगा, या फिर आपने कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, या फिर आपने कंप्यूटर साइंस से पॉलिटेक्निक की है, कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर इंजीनियरिंग से आपने पॉलिटेक्निक की है, बहुतकनीकी संस्थान से बहुतकनीकी की है, तो आप लोग इसमें फॉर्म भर सकते हो दोस्तों। यही कंप्यूटर सर्टिफिकेट चलेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे पांच क्राइटेरिया है कंप्यूटर सर्टिफिकेट्स के, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करें नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है, इसकी एज की बात आती है कि सर एज क्या रहेगी, ठीक है। तो इसमें जो एज है आपकी वो 18 से 40 साल तक की बोली गई है, लेकिन 2016 से कोई वैकेंसी नहीं आई है इससे रिलेटेड, इसलिए इसमें तीन साल की छूट दे दी गई है। कितने साल की दोस्तों, तीन साल की छूट दे दी गई है, यानी कि ये तीन साल की छूट जुड़ करके ये टोटल एज हो जाएगी 18 से तिरालीस साल। कितनी हो जाएगी दोस्तों, 18 से तिरालीस साल इसकी जो है टोटल एज हो जाएगी। अब हम बात करें ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, तो ईडब्ल्यूएस में पुरुषों को तो पाँच साल की छूट दी गई है, महिलाओं को दस साल की छूट दी गई है। अब दोस्तों वो जो दस, पाँच और दस साल है ना, वो इसमें नहीं जुड़ेंगे, वो जुड़ेंगे इसको मिला करके, यानी तिरालीस साल, ठीक है, तिरालीस के बाद पाँच साल और जुड़ेंगे, यानी कि अड़तालीस साल। तो छूट जो आपको इस तरह से मिलेगी कि अड़तालीस साल पुरुषों को, ईडब्ल्यूएस वालों को, और तिरालीस प्लस दस तिरपन साल किसको मिलेगी, महिलाओं को मिलेगी जो ईडब्ल्यूएस की हैं, ठीक है। तो ये इसकी जो है छूट दी गई है, ये इसका क्या है, छूट का क्राइटेरिया है अठारह से तिरालीस और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए अठारह से अड़तालीस, महिलाओं के लिए अठारह से तिरपन, ठीक है। ये तो होगी इन सभी के बारे में जानकारी। एग्जाम्स कैसे होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले दोस्तों एक बात ध्यान रखना, आप ऑफिशियल नोटिस में अपने जिले वाइज वैकेंसी देख लेना, सभी जिलों वाइज वैकेंसी है तो कितने पद आपके जिले में है वो एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। और ऑफिशियल नोटिस कहाँ मिलेगा, आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। gramsewak vaccancy पीडीएफ ऐसे सर्च करोगे ना तो आपको मिल जाएगी, ठीक है।
एग्जाम की अगर अपने बात करें दोस्तों, दो होते हैं, प्री प्लस मेंस, ठीक है ना, प्री प्लस मेंस, ये दो एग्जाम होते हैं। प्री में जो है आपके मार्क्स नहीं जुड़ते, ये ओनली क्वालिफाइंग नेचर है, ये क्यू एन है, क्यू एन मतलब क्वालिफाइंग नेचर है। ऐसा कह सकते हो कि ये जो है एक एंट्री गेट है मेंस में जाने का। जैसे आरपीएससी में आरएएस का एग्जाम नहीं होता, आरएएस का और यूपीएससी में आईएएस का एग्जाम होता है ना, प्री और मेंस, जिसमें प्री क्वालिफाइंग होता है, मेंस जो मार्क वाला होता है, यानी कि मेंस के बेस पे आपकी मेरिट बनती है, है ना, वही सिस्टम इसके अंदर है, ठीक है ना। तो प्री के अंदर आपको क्वालिफाई करना है, मेंस में आपको जो है स्कोर करना है, ठीक है। इसी तरह से patwar में अब की बार ओनली एक ही एग्जाम है, और इसका जो सिलेबस है ना दोस्तों, लगभग patwar के जैसा ही होता है। gramsewak का सिलेबस लगभग patwar के जैसा ही होता है। जो जिन्होंने पटवारी का फॉर्म भरा रखा है उनके लिए पॉजिटिव फीडबैक रहेगी कि उसी सिलेबस से इसकी भी तैयारी हो जाएगी, ठीक है ना। तो इन दोनों एग्जाम्स पे आपको फोकस करना है। इसके बाद आपकी जो है मेरिट बनती है और आपका सिलेक्शन डिसाइड किया जाता है किस जिले में आपको पोस्टिंग दी जाएगी, ठीक है ना। गाँव जो काम होता है दोस्तों वो गाँवों में ग्रामीण स्तर पर होता है इसका, ठीक है। ग्रामीण स्तर पर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो गया, भूमि डिपार्टमेंट हो गया, इन सभी में रहता है, मतलब ऑलमोस्ट पटवारी जैसा ही काम होता है, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी सारी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी है। एग्जाम कब तक होंगे? दिसंबर 2021 या फरवरी 2022 तक इसका कहा गया है, ठीक है ना। फरवरी 2022 तक आप ये मान सकते हो कि मेंस दो मेंस का एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। अब सिलेबस की बात करें, अभी तक आपको वही पढ़ना है जो आप पटवारी में पढ़ रहे हैं, ठीक है। नॉर्मल सिलेबस है, जैसे ही इसका कोई नया सिलेबस आएगा मैं आपको तुरंत अपडेट दे दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना ताकि मेरा सबसे पहले अपडेट आप तक पहुंच जाए। इसके अलावा दोस्तों मैंने अब सारी जानकारी बारीक से बारीक इस वीडियो में बता दी है, बट फिर भी आपको कोई डाउट रहे, फिर भी आपको ऐसा लगता है कि ये हमारा टॉपिक छूट गया, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, अपना डाउट लिखिए, मैं आपका डाउट जो जल्दी सोल्व करूँगा, ठीक है। और बाकी दोस्तों मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और मेरा नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप हमें वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल पे प्लेलिस्ट आप उन्हें भी देखते रहिए। वीडियो को जितना हो सके सभी लोगों तक शेयर करो दोस्तों, बहुत ही अच्छी वीडियो है, पूरी जानकारी है इस वीडियो में, तो सभी जानकारी को शेयर करो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।